Ajay Devgn और kajol की जोड़ी को बॉलीवुड में सबसे ज्यादा पसंदीदा जोड़ों में शुमार किया जाता है। ये जोड़ी स्क्रीन पर भी नाजरीन को खूब भाती थी और जब हकीकी जिंदगी में ये जोड़ी रिश्ते में बंधी तो इसे मजीद सराहा गया। शादी से कबल ajay devgn और kajol ने Film Ishq में एक साथ काम किया था। फिल्म को रिलीज हुए 27 साल गुजरे तो ajay devgn ने photo and video sharing app Instagram पर अपनी और kajol की तस्वीर जारी की। पहली तस्वीर में वो kajol और Film Ishq के एक मंजर में खुशी से मुस्कुराते हुए नजर आए। दूसरी तस्वीर हालिया दौर की है जिसमें दोनों हकीकी जिंदगी में मुस्कुराते हुए नजर आ रहे हैं। अजय ने इस पोस्ट के कैप्शन में लिखा कि इश्क और इश्क के 27 साल, जिसका मतलब ये हुआ कि 27 साल पहले एक Film Ishq रिलीज हुई, लेकिन 27 साल पहले ही ajay devgn kajol के इश्क में डूब चुके थे। अजय के इस प्यार भरे पैगाम ने इंटरनेट पर सबके दिल जीत लिए। इंस्टाग्राम के एक मद्दा ने कमेंट किया कि ये इश्क कभी खत्म नहीं होगा। किसी ने लिखा कि ये आज का सबसे प्यारा लम्हा है। इश्क अजय और kajol की पहली फिल्म नहीं थी, इससे पहले वो दो फिल्मों में साथ नजर आ चुके थे। एक्शन क्राइम फिल्म गुंडा राज और एक्शन थ्रिलर फिल्म हलचल में दोनों को एक साथ देखा गया था। ताहम साल उन्नीस सौ सत्तानवे में Film Ishq के सेट पर इन दोनों को एक दूसरे से मोहब्बत हो गई। बाद में दोनों ने साल उन्नीस सौ अट्ठानवे की रोमानवी कॉमेडी फिल्म प्यार तो होना ही था में दोबारा साथ काम किया और फिर अगले साल ही रिश्ता इज़दवाज में मुंसलिक हो गए। शादी के बाद वो साल दो हज़ार की एक्शन कॉमेडी फिल्म राजू चाचा में एक साथ नजर आए थे, जिसके बाद kajol ने अदाकारी से वक्फा लिया। दोनों साल दो हज़ार तीन और साल दो हज़ार दस में बिल तरतीब अपनी बेटी निसा और बेटे युग के वालिदैन बने। सालों के वक्फे के बाद ये जोड़ा साल दो हज़ार आठ की यू मी और हम और साल दो हज़ार बीस की तारीखी ड्रामा फिल्म तानाजी में भी साथ नजर आया। अगर दोनों अदाकारों के आने वाले प्रोजेक्ट्स पर नजर डाली जाए तो kajol जल्द ही सरजमीन और महारानी क्वीन ऑफ क्वींस में नजर आएंगी। दूसरी तरफ अजय रेड टू, दे दे प्यार दे टू, सन ऑफ सरदार टू और आजाद जैसी फिल्मों में काम करेंगे।